अब हम लोगों के पास दोस्तों मात्र अढ़ाई दो महीना बचा हुआ है और यही समय हम लोगों को टेंशन दे रहा है कि यार कैसे पढ़ें, क्या करें, नहीं करें, एक स्ट्रेटजी नहीं बना पा रहे। तो भैया आप लोगों को घबराना नहीं है। आज मैं आप लोगों को इस वीडियो लेक्चर में बताने वाला है कि आप कैसे पढ़ेंगे, कैसे, कौन से टिप्स अपनाएंगे जिससे आप अब से भी पढ़कर अच्छा परसेंटेज ला सकते। देखो भाई, अभी से भी अगर आप रेगुलर क्लास करने लगते हो तो आराम से आप कर लोगे, लेकिन बात है कि सर हमको पास नहीं करना है, मेरे को टॉप लिस्ट में आना। तो भैया आपको घबराना नहीं है, बस वीडियो को अंत तक देखिए। और वही बच्चा देख रहे हैं जिसको इस साल 2025 में टॉपर करना है, वही बच्चा इस वीडियो को देख रहा है जिसको ट्वेल्थ बोर्ड में टॉपर बनना है, वही बच्चा इस वीडियो को अंत तक देख रहा है जिसको टेंथ बोर्ड में टॉपर बनना है। तो घबराना नहीं है दोस्तों, आज ऐसा स्ट्रेटजी बताने वाले हैं आप लोगों को कि मैं लिख के दे रहा हूं कि आप आराम से टॉपर बनोगे और आप ही टॉपर। तो घबराना नहीं है दोस्तों, बस दोस्तों को शेयर कर डालिए, जितना हो सके उतना शेयर कीजिए। मैं आप लोगों को बता रहा हूं कुछ टिप्स, और ये टिप्स आपके लिए 100% बहुत ही अच्छा साबित होने वाला है। तो आपको घबराना नहीं है भैया, क्या करना है चलिए बात करते हैं कि सर क्या करूं, ये अढ़ाई दो महीना ही बचा है सर, क्या करूं बताइए सर। तो भाई घबराना नहीं है, मैं बता रहा हूं, बस वीडियो को पूरा देखो दोस्त। तो चलो भैया करते हैं शुरू। सबसे पहले आपको क्या करना है जानते हो, नोट्स तो आपने बना ही लिया होगा, और जो बच्चा अभी शुरू कर रहे हैं उसके लिए भी बता रहे हैं भाई, अभी से भी आप शुरू करके आराम से अच्छा परसेंट कर सकते हो। और जो बच्चा पढ़ रहा है उसके बावजूद भी अब उसके पास समय का टेंशन हो रहा है कि यार इतना समय में इतना सारा सिलेबस कवर कैसे करेंगे, ये भी चीज बताएंगे दोस्त। यानी बहुत सारा बैकलॉग हो गया, उसको कैसे कवर करेंगे, ये भी यहाँ पे आपको क्लियर बता देंगे, बैकलॉग भी आपका क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है जानते हो दोस्त, सबसे पहले आप समझिए, हम लोगों के पास ये बारह महीना में से, हाँ बारह महीने में से दस महीना तो गुजर गया। दस महीना क्या हो गया प्यारे बच्चों, गुजर गया। समझिए बात, गुजर गया दोस्त। अब बचा हम लोगों के पास 2 महीना स्पेशली पढ़ने के लिए भैया, उसके बाद जनवरी में तो स्टार्टिंग है, सताने लगता है, इधर काम उधर काम, तो 2 महीना आप स्पेशली समझिए, 2 महीना आपके पास समय है, यानी ले दे करके अगर देखूं तो 60 दिन समय है। ये 60 दिन में मतलब उस जनवरी में से और पर्व वगैरह निकाल करके, यानी आपके पास 60 से 70 दिन पूरा बढ़िया से बचा हुआ है। बस आपको क्या करना है, समझिए बात, आपने क्या करना है, नोट्स नहीं है तो दोस्त से नोट्स लेकर के तुरंत छाप लो। पहला नंबर तो आपको नोट्स बनाना है। पहला नंबर क्या करना है दोस्त, नोट्स बनाना। उसके बाद आप नोट्स बनाएंगे, साथ में आप क्या करिए, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, यानी डायरेक्ट बोलूं तो क्वेश्चन बैंक खरीद लीजिए। क्वेश्चन बैंक क्या करिए, खरीद लीजिए। अब जब आप क्वेश्चन बैंक खरीदने के बाद आप सबसे पहले ये देखिए, क्योंकि अब हम लोगों के पास शॉर्टकट, अब हम लोग उतना नहीं पढ़ सकते हैं, ठीक है, शॉर्टकट कोई उपाय होना चाहिए जिससे हम लोग topper बन सके। तो शॉर्टकट उपाय ही बता रहे भैया। आप क्या करिए, क्वेश्चन बैंक खरीद लीजिए, नोट्स है आपके पास, ठीक है, आप क्वेश्चन बैंक से मिलाइए कि कौन से क्वेश्चन, नोट्स रखिए एक साइड, एक साइड क्वेश्चन बैंक, और आप देखिए कि कौन से, कौन से क्वेश्चन कौन कौन साल पूछा गया है। आप पलट के हर साल में एक क्वेश्चन मान लो देख लिए हमने, इस क्वेश्चन से देखें हर एक साल में कितना कितना साल में, मान लीजिए ये पूछा है 2019 में, ये पूछा है 2015 में, ये पूछा है 2017 में, इस तरह से पूछा गया। तो आप उसको वीवीआई के रूप में टिक लगा लो, वीवीआई, क्योंकि ये क्वेश्चन संभावना है पूछने का, इस तरह का अगर पूछ रहे, यानी जे, जो क्वेश्चन 3-4 बार, एक बात बता दे रहे, board exam में अधिकतर क्वेश्चन रिपीटेड ही होता है, इसलिए घबराना नहीं है, अभी भी आप topper बन सकते हो, लेकिन आपको करना होगा मैं जितना कह रहा हूं, ठीक है दोस्त। तो आपने क्वेश्चन बैंक से क्या किया, सारी क्वेश्चंस का, क्योंकि आप मान लीजिए आप पढ़े रहे हैं तो कोचिंग वगैरह पढ़े ही होंगे, अगर आप शुरू कर रहे हैं तो आपके लिए सबसे बढ़िया, आपके पास चलो नोट्स नहीं है खत्म करो, अगर आप कोचिंग वगैरह कुछ नहीं पढ़े, जो कोचिंग पढ़े हैं उसके पास तो नोट्स होगा, उसको इस तरह से करना है। जो मान लीजिए कोचिंग पढ़े ही नहीं तो वो क्या करेंगे, वो क्या करिए भैया, आप क्वेश्चन बैंक उठा लो। क्या करो, क्वेश्चन बैंक उठा लो और क्वेश्चन बैंक का सारा क्वेश्चन रिवाइज कर जालो।
क्या करो, क्वेश्चन बैंक का सारे क्वेश्चन को आप रिवाइज करने की कोशिश करो और इतने मोटा मोटे 7-8 बार करो, जिससे आपको क्या होगा, वो याद हो जाएगा। तीसरी बात, एक रूटीन तैयार कर लो। क्या एक रूटीन तैयार कर लो, और कम से कम दोस्तों 8 से 9 घंटे का, 8 से 9 घंटे का रूटीन तैयार करो ये 2 महीना। अब यहां से अगर आप भागोगे तो फिर दिक्कत हो जाएगा, इसलिए आपको भागना नहीं है, बस रूटीन बनाओ पर डे रेगुलर। ऐसा नहीं कि सर रूटीन बना लिया, आज पढ़ लिए, कल नहीं पढ़ेंगे, परसों पढ़ लिए, तो फिर नहीं होगा। आपको रेगुलर 2 महीना के लिए ये रूटीन चाहिए, 2 महीना के लिए। और संडे का दिन जो होगा, संडे का दिन जो होगा प्यारे बच्चों, यानी रविवार की जो दिन होगा, वहां पे आप जितना इधर 6 दिन पढ़े वहां पे उसका रिवीजन कर डालो। अगर आप रिवीजन करोगे ना तो क्या होगा जानते हो, वो आपको याद रहने लगेगा। और बोर्ड एग्जाम में जैसे जाओगे फटक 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 फटाक से लिख के आओगे, समझ रहे? ये चीज कर। सबसे पहले अगर आप कोचिंग पढ़े तो नोट्स बनाइए, फिर क्वेश्चन बैंक उठाइए, क्वेश्चन बैंक से सारे क्वेश्चन को टिक लगा करके ये चीज कर लीजिए, वीवीआई कर लीजिए। जो एक बार भी नहीं पूछा उसको करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि इस बार भी नहीं पूछेगा। जो पूछा है उसी को लेकर के चलिए, एक्स्ट्रा दिमाग लगाओगे तो फिर दिक्कत हो जाएगा। टॉपर से पूछना भैया, किसी भी टॉपर से, क्या भाई आपने पूरा बुक पढ़ा था? वो कहेगा ना भैया हम तो नहीं पढ़े थे। तो फिर कौन सा टिप्स अपनाए थे दोस्त? तो वो कहेगा हमने ऐसा ऐसा किया था। बहुत से टॉपर्स हमने दिया हुआ है दोस्त, उन्हीं बच्चों को जैसे हमने कहा उन लोगों ने वैसे तैयारी करा और टॉपर बन के दिखाया। ऑफलाइन बैचेस में मेरा बहुत ऐसे बच्चे टॉपर्स हैं, तो उसके लिए घबराना नहीं है दोस्त, मैं जैसे कह रहा हूं वैसे आप करते जाइए। तो क्वेश्चन बैंक ले लीजिए, क्वेश्चन बैंक का क्वेश्चन बैंक लीजिए, रूटीन एगो तैयार कीजिए और रूटीन तैयार करने के बाद हर एक संडे को जितना आपने ये 6 दिन पढ़ा उसको रिवाइज कर डालिए। ऐसे क्या होगा, आपको याद रहने लगेगा, समझ रहे हो? और ये लगातार आपको ज्यादा हम लंबा चौड़ा नहीं करने जाए दोस्त कि मेरा वीडियो ज्यादा लंबा हो जाएगा, व्यूज जाएगा तो वो वॉच टाइम आएगा, ऐसा नहीं मेरे को करना, बस आपको शॉर्ट टाइम में मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं और यही हकीकत है भैया। अगर आप ऐसे पढ़ोगे तो कर पाओगे, नहीं तो फिर बेकार का हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जैसे मान लीजिए आपने कोचिंग किया, बैकलॉग भी आपका रह गया, तो बैकलॉग, बैकलॉग जो होगा ना, उस इसी में से कोनो एक ऐसा समय निकालो, इस टाइम में से तो कुछ नहीं करना है, ये सिर्फ पढ़ने का है, ठीक है। और जो बैकलॉग हो गया उसके लिए 1 घंटा रोज, रोज निकाल लो, 1 घंटा बैकलॉग के लिए आप रोज निकाल लो। और बैकलॉग में वही चीज करो, बैकलॉग में वही चीज करो जो जहां से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अगर जिस चैप्टर से कम क्वेश्चन किया पूछा जा रहा है तो फिर उसका बैकलॉग मत करो, बल्कि वहां से जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगे वो दोस्त से पूछ लो।
और कुछ नहीं। उस चैप्टर पे जितना टाइम दोगे ना आप, इसलिए ना बोल रहे हैं, इसलिए ना बोल रहे सिले, सिलेबस भी एक चीज, सिलेबस भी समझना होगा यार, ये ठीक है, सिलेबस भी समझना होगा, सिलेबस भी समझना होगा दोस्त कि कौन से चैप्टर से कितना क्वेश्चन पूछा जा रहा, कितना नंबर का पूछा जा रहा है। अगर वो चीज समझ गए तो बैकलॉग तो यूं ही खत्म हो जाएगा, यूं ही खत्म हो जाएगा। जिस चैप्टर से ज्यादा पूछा जा रहा है उसका अगर बैकलॉग बन गया तो उससे कर लो, लेकिन बैकलॉग का टेंशन बिल्कुल मत लो। बैकलॉग का टेंशन लेते जाओगे तो फिर आपका पढ़ाई लिखाई में वो चीज रुकावट डालेगी, फिर आप डिमोटिवेट हो जाएंगे, फिर पढ़ने का मन नहीं करेगा। इसलिए जो बीत गया उसको भूल जाओ, ठीक है, और शुरुआत आज से कर डालो। बस लगे रहो दोस्त, इतना कम से कम करो, बैकलॉग भी खत्म हो जाएगा आराम से। साथ में रिवीजन करते रहो, जितना रिवीजन करोगे उतना आपके लिए बेटर होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये चीज करो, ये। अब एक बात बताते हैं, अगर कोचिंग अभी भी चल रहा है तो सर से बात करो कि सर जल्दी कोचिंग खत्म कर दीजिए, क्योंकि सेल्फ स्टडी बहुत जरूरी होता है। सेल्फ स्टडी जो होता है दोस्त बहुत जरूरी होता है, बहुत जरूरी। यानी सेल्फ स्टडी करने का समय मिलना चाहिए, क्योंकि सर आपको पढ़ा देंगे, याद सर थोड़े ना कर देंगे, याद तो आप ही को करना होगा। तो ये 2 महीना आप कुछ इस तरह से पढ़ते चलिए, देख लीजिए दोस्त, आप आराम से topper की ओर बढ़ोगे। ये 4 चीज कर लो भाई, 4 चीज, और एक ये पांचवा चीज, ये 5 चीज आप करो, इतना हम फेंकेंगे नहीं, जितना सच है उतना ही बोलेंगे। उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट चीज है ये, ठीक है। और एक चीज भैया जो बताने जा रहे, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, प्रैक्टिस। अब बोलोगे प्रैक्टिस क्या सर? जितना हो सके टेस्ट देते रहो, टेस्ट देते जितना हो सके। और टेस्ट का एक दे, मतलब टेस्ट का ऐसे दो जैसे आपको लगे कि हम फाइनल एग्जाम में बैठे हुए हैं, इस तरह से टेस्ट देना। ऐसा नहीं हंसी मजाक वाला टेस्ट नहीं भैया। टेस्ट अगर देना है तो एकदम आप सीरियस हो जाओ कि आज जो टेस्ट दे रहे हैं वो टेस्ट मेरा नहीं है, बल्कि ये मेरा फाइनल एग्जाम है। और आप एकदम सीरियसली एग्जाम टेस्ट दो। अगर कोचिंग में है तो सर से बोलिए, स्कूल में है तो स्कूल वाले सर से बात करिए कि सर टेस्ट प्लीज लीजिए। और यदि सर टेस्ट नहीं ले रहे हैं तो आपके पास क्वेश्चन बैंक है ना भैया, आपके पास क्वेश्चन बैंक है ना। आप एक काम करो, वैसे क्या करोगे, आप एक काम करोगे, कि आप पूरा एक सप्ताह पढ़ लिए, ठीक है, जितना पढ़े आप, ठीक है, आप वहां से आप क्वेश्चन बैंक में चले जाओ और ये सप्ताह में एक दिन करना है। और मेरे लिए सबसे बेस्ट होता है सैटरडे। सैटरडे को करने की कोशिश करो। कब? सैटरडे को। सैटरडे को टेस्ट देने की कोशिश करो, यानी शनिवार। अब आप मान लीजिए सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, आप ना कोचिंग लिए हैं, स्कूल वाला भी नहीं, तो आप कैसे करें? अगर भाई कोचिंग में है तो कोचिंग वाला सर से बात कीजिए कि सर हर सप्ताह हम लोग को टेस्ट लीजिए, और टेस्ट ऐसा लीजिए सर कि वो क्वेश्चन कहां से हो, जो क्वेश्चन पूछा गया हो, ऐसा नहीं क्वेश्चन होना चाहिए सर। तो आपको हम वही चीज बता रहे हैं दोस्त कि आप क्वेश्चन बैंक का सहारा लीजिए। क्वेश्चन बैंक में क्या होता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होता है, सारा क्वेश्चन जो पहले पूछा गया वही सब होता है। तो आप अगर सेल्फ स्टडी कर रहे हैं और ना सर कर रहे हैं तो सर से भी बोलो कि सर क्वेश्चन बैंक से क्वेश्चन हम लोगों को दीजिए, ऐसे नहीं सर क्वेश्चन बैंक से दीजिए, उससे प्रैक्टिस होगा, डर खत्म होगा। ये प्रैक्टिस जो होता है ना आपको एग्जाम का डर खत्म करता है, और एग्जाम का डर खत्म होना, निडर हो जाना मतलब आप topper हैं। पर बच्चा लोग को यही तो डर सताता रहता है, पर सताने वाला बात नहीं है दोस्तों, हम जो कह रहे हैं वो करिए। अगर टीचर ले रहे हैं तो बढ़िया बात है, फिर भी आप खुद से एक, एक शेड्यूल बनाइए, एक रूटीन में एक दिन ऐसा रखिए जिस दिन मेरे को टेस्ट देना है। और क्वेश्चन बैंक से अगर मान लीजिए 2009 का क्वेश्चन हमने देखा, 2009 का क्वेश्चन आप छाप लीजिए पहले, ठीक है, एक क्वेश्चन, क्वेश्चन पेपर बनाइए, उसमें छाप लीजिए। छापने के बाद क्या करिए, आप अपने रूम में चले जाइए। रूम में जाने के बाद वहां पे आप एकदम आप शांत माहौल में हो जाइए और माइंड ये बनाइए कि हम अभी एग्जाम सेंटर में हैं, बस कुछ नहीं। घर में अगर हल-, हल्ला गुल्ला हो रहा तो घर वाला से बात करो कि मम्मी पापा मेरे को ऐसा करना है, अभी एग्जाम सामने आ रहा है तो मेरे को एग्जाम देने दीजिए, न-, मतलब मेरे को घर में टेस्ट, अ, देना है, इसलिए शोर शराबा ना हो। तो माँ बाप है यार, वो तो यही चाहते कि मेरा बच्चा पढ़ रहा है, उसको दिल से बहुत ज्यादा खुशी होगा। ठीक है भैया। और एक बात बता रहे हैं दोस्त, लग जाओ, अब नहीं लगोगे तो कब लगोगे, समय है कर लो। फिर आप एग्जाम के दिन सोचोगे कि यार काश पढ़ लेते, काश शब्द की लाना ही नहीं चाहिए, ये काश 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 होता ही नहीं है, काश उस कुछ नहीं होता। तो आप क्या करिए, जैसे मान लीजिए 2009 का क्वेश्चन मेरे को उठाना है, वो पेपर में हमने छाप लिया, अब रूम में बैठ करके लग गए। अब कैसे देखेंगे, जैसे एग्जाम में लिखोगे, पहले जो जो आपसे हो रहा है वो सब लिख लो, उसके बाद जो थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है आप उसमें लग जाओ, उसके बाद जो नहीं हो रहा है आप जबरदस्ती कुछ लिखने की कोशिश करो।
जबरदस्ती ट्राई करो। ऐसे में क्या होगा, आपका मानसिक स-, अ, छ-, मतलब जो आपका सोचने की क्षमता है ना वो बढ़ जाएगा। वो थोड़ा ज्यादा सोचने, देखो यार दिमाग होता है, आप जैसे उसको चलाओगे वो वैसे चलेगा, तो वो आप पर डिपेंड करता है। तो आप ऐसे करके शुरू तो करिए, उसके बाद रिजल्ट पता चलेगा। आपका रिजल्ट 490 टू 498 होगा भाई, याद रखना। उस दिन मजा आ जाएगा। क्या आ जाएगा? मजा आ जाएगा। तो घबराना नहीं, आप ऐसे करना शुरू कर दो भैया। हाँ, बैकलॉग के लिए अलग से 1 घंटा निकालो, ठीक है। तो यहाँ पे सारा खेल क्वेश्चन बैंक का है। अगर आपने अभी तक क्वेश्चन बैंक नहीं लिया है तो आप जाके पहले खरीद लीजिए, क्योंकि आप एक स्टूडेंट हो तो आपके पास एक क्वेश्चन बैंक और नोट्स होना जरूरी है, और ये रूटीन भी होना जरूरी है। अगर ये तीन चीज है तो फिर आप सक्षम हो। और वही बंदा अभी तक वीडियो देख रहे होंगे, वही दोस्त वीडियो को अभी तक देख रहे होंगे, वही दीदी लोग वीडियो को देख रहे होंगे जो इस बार topper बनने के लिए मेहनत कर रहे हैं। और दोस्तों यही हौसला आपको topper बनाएगा। इसलिए दोस्त जैसे हमने कहा आप करने की कोशिश करो। ये जो 6 टिप्स हमने बोला ना दोस्त, ये छहों को आप एकदम कंप्लीटली, हाँ एकदम चालू कर दीजिए। यही चीज आपको आने वाले समय में बहुत आगे लेके जाएगा, ठीक है। उसके बाद भैया और एक बात यहाँ बता दे रहे हैं, जैसे एक होता है सोशल मीडिया, ये सोशल मीडिया से जितना हो सके दूरी बना के रखो। ये आपको पढ़ने नहीं देगा। क्या करेगा? ये पढ़ने नहीं देगा। इसलिए आप अभी 2 महीना के लिए फिलहाल इस चीज को छोड़ दो, जितना छोड़ दोगे उतना बढ़िया रहेगा, ठीक है। चलाओ, ऐसी बात नहीं है कि नहीं चलाएंगे, पर उसी में डूब नहीं जाना है। जैसे अभी फिलहाल डूबे हुए होते हैं ना, वैसे डूब नहीं जाना है। इसको जितना हो सके दूरी बना के रखो, और जब पढ़ने बैठो फोन को स्विच ऑफ करके पढ़ने बैठो। बस मैं इतना ही चाहता हूं, क्योंकि यार आप लोग देश की भविष्य हो। अगर आप लोगों को सही राह हम लोग नहीं दिखाएंगे ना, तो फिर हम लोग टीचर किस काम का। इसलिए दोस्त ये सब चीजों से जितना हो सके दूरी बनाओ, जितना हो सके सोशल मीडिया से दूरी बनाओ और अपना तैयारी में लग जाओ, ठीक है। जब पढ़ने का मन नहीं करे तो मेडिटेशन वगैरह कर लीजिए। देखो पढ़ने का मन ना करे जो भी है, इस तरह का वीडियो मेरे चैनल में आपको मिल जाएगा। प्लेलिस्ट में जाइएगा मोटिवेशनल बाय Moin Sir, उसमें आपको बहुत सारा मोटिवेशन वीडियो मिलेगा, वहां पे आप जाकर के देख लीजिएगा, ठीक है। लेकिन जब आप डिमोटिवेट हो जाएंगे, फिर भी बता देते हैं, जब आप डिमोटिवेट हो जाएंगे तो आप कोशिश करेंगे मेडिटेशन करने का, कोशिश करेंगे एकांत जगह में बैठ के लंबी सांसें लेने का, कोशिश करेंगे आप।
कि गलत चीजों से जितना हो सके दूरी बनाने का। धीरे-धीरे फिर पढ़ाई में थोड़ा लॉन्ग टाइम लेते जाइएगा। एक ही दिन में आप बोलोगे 10-12 घंटा पढ़ेंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगा। आप धीरे-धीरे टाइम को बढ़ाते जाओगे और ऐसे बढ़ाते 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 एग्जाम तक आप फिनिश कर डालोगे। जितना बैकलॉग, बैकलॉग था वो भी खत्म हो जाएगा, सारा चीज याद भी हो जाएगा। एग्जाम के रोज हेवी क्वालिटी के साथ लिख के आओगे। दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को बहुत अच्छा से समझ में आ गया होगा और आप लोगों ने कॉपी कॉपी यानी नोट, नोट्स निकाल करके इस चीज को नोट भी कर लिया होगा। तो चलिए दोस्तों आज यहीं पे करते हैं इसको खत्म, चलते हैं उसके बाद आगे, है ना। जय हिंद।